एलो फ्रेंट्स आज की समय में लगभख सभी लोग Facebook यूज़ करते हैं फोटोज अपलोड करते है, फोटोज शेयर करते है, वीडियोज शेयर करते है जहां तक डाउनलोडिंग की बात करें तो फोटोज तो सभी डाउनलोड कर लेते हैं Facebook से लेकिन दोस्तों अभी तक Facebook में वीडियोस डाउनलोड करने का कोई भी option available नहीं है तो इसलिए वीडियोस को डाउनलोड कर पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है तो दोस्तों आप लोग इस वीडियो को पूरा last तक देखिए क्योंकि मैं आप लोगों को इस वीडियो में एक सिंपल सा ट्रिक बताने वाला हूँ जिसकी help से आप Facebook के किसी भी वीडियो को बढ़ी आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे तो चलिए दोस्तों चलते हैं PC पे और देख लेते हैं वो सिंपल सा ट्रिक जिसकी help से हम Facebook के किसी भी वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं मेरा नाम है अलतमश और फ्लकी और आप देख रहे हैं Tech Hindi गयान YouTube चैनल अभी तक दोस्तों आप लोगों ने अपने Tech Hindi गयान YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी सब्सक्राइब कर लिजिए और साथी साथ बैल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए तो दोस्तों सबसे पहले हम Facebook पे लॉग इन कर लेंगे और उसके बाद दोस्तों जिस वीडियो को आप डाउनलूट करना चाते है उस वीडियो को प्ले कर लिजिए जैसे कि यह एक वीडियो है मालेजे हमें इस वीडियो को डाउनलूट करना है तो सबसे पहले हम इस वीडियो को play कर लेंगे और उसके बाद right click करेंगे right click करने के बाद दोस्तों इसमें आपको तीन options दिखेंगे play, unmute, show video URL तो हमें show video URL पर click करना है show video URL पर click करने के बाद इस video का जो link है वो हमें show होगा अब दोस्तों हमें क्या करना है इस वीडियो की link को copy कर लेना है उसके बाद दोस्तों अब हम अपने browser पे एक नया tab जो हो open कर लेंगे नया tab open करने के बाद उपर URL बार में हम उस link को paste करेंगे जो हमने video का link copy किया था paste करने के बाद हलका सा edit करना है हमें इस लिंक को, edit क्या करना है, starting में जो www लिखा हुआ है, इसे हमें यहां से delete करना है, और यहां पर हमें type करना है M, सिर्फ M लिखेंगे, www के जगे, सिर्फ हम M लिखेंगे, और उसके बाद enter कर देंगे, एंटर करने के बाद, वीडियो हमारे सामने open हो जाएगा, इस वीडियो के हम फिर से play करेंगे, प्ले करने के बाद दोस्तों हम यहां पर फिर से right click करेंगे, और right click करने के बाद, आपको यहां पर एक option दिख रहा हो, save video as, तो अब दोस्तों, save video as पर click करेंगे, क्लिक करने के बाद, दोस्तों, save as का एक छोटा सा window जाएगा, अब यहां से दोस्तों हम location चूज कर सकते, कि हमें इस video को अपने system पर कहाँ पर save करना है, यहां से आप video का जो name है, वो change कर सकते, कुछ भी दे सकते, उसके बाद यहां पर save पर click कर देंगे, save पर click करने के बाद Facebook के किसी भी वीडियो को बड़ी आसानी से डाउनलोड कर सकते है, उमीद करता हूँ आप लोगों को यह वीडियो पसंद आई होगी, अगर आप लोगों का कोई भी doubt या फिर कोई भी सवाल हो, तो आप प्लीज हमें नीचे comment करके ज़रूर बताए, वीडियो पसंद आने प तब तक अपना खियाल लखिए, खुदा आफिस